पंजाब के विधानसभा चुनाव में घमासान बढ़ता जा रहा है। पंजाब और गोवा में 4 फरवरी को होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए पिछले दो महीनों से जारी चुनावी शोरगुल आज थम जाएगा। इन दोनों राज्यों में शनिवार को वोटिंग होनी है और इससे 48 घंटे पहले प्रचार अभियान बंद हो जाता है। गोवा की 40 सदस्यीय विधानसभा के लिए 1642 मतदान केंद्रों पर वोट डाले जाएंगे। कांग्रेस जहां 37 सीटों पर चुनाव लड़ रही है, वहीं बीजेपी ने 36 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे हैं। पहली बार राज्य विधानसभा चुनाव में अपनी किस्मत आजमाने उतरी आम आदमी पार्टी ने उनतालीस सीटों पर अपने उम्मीदवार खड़े किए हैं। वहीं खबर है कि डेरा सच्चा सौदा ने पंजाब विधानसभा चुनाव में बीजेपी और अकाली गठबंधन को पूरा समर्थन देने की घोषणा की है। डेरा सच्चा सौदा के राजनीतिक विंग के चेयरमैन राम रहीम सिंह ने घोषणा की है कि पंजाब विधानसभा चुनाव में उनका डेरा बीजेपी और अकाली को समर्थन करेगा। पिछले चुनाव में डेरा सच्चा सौदा ने कांग्रेस को समर्थन दिया था। इससे पहले डेरा सच्चा सौदा ने हरियाणा विधानसभा चुनाव में बीजेपी को अपना समर्थन दिया था। हर चुनाव में डेरा सच्चा सौदा का राजनीतिक विंग तय करता है कि उसे किसे समर्थन देना है। असल में डेरा की वोटरों पर मजबूत पकड़ मानी जाती है और डेरा की राजनीतिक विंग का दावा है कि पंजाब में उसके 35 लाख समर्थक हैं जो चुनावों को प्रभावित कर सकते हैं। पंजाब में डेरा के ज्यादातर समर्थक मालवा क्षेत्र से आते हैं और मालवा विधानसभा में कुल 117 में से उनहत्तर सीटें आती हैं। पंजाब में शनिवार 4 फरवरी को एक ही चरण में चुनाव होगा। वहीं 11 मार्च को सभी पांच राज्यों के चुनाव परिणाम घोषित किए जाएंगे। पंजाब में वर्तमान विधानसभा का कार्यकाल 19 मार्च 2012 को शुरू हुआ था, जबकि यह 18 मार्च 2017 को खत्म हो रहा है। पंजाब में विधानसभा की कुल 117 सीटें पर चुनाव होने हैं। देखते रहिए DB Live.